हाय गाइस, मेरा नाम है साहिल खन्ना और आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली न्यूज़ है, आरबीआई ने Amazon Pay के ऊपर ऑलमोस्ट तीन करोड़ का फाइन लगाया है क्योंकि उन्होंने रूल्स को ब्रेक किया है। अभी रूल्स है क्या? बेसिकली केवाईसी ढंग से नहीं किया जा रहा है। आरबीआई ने पहले भी बोला था, जितनी भी ये गेटवे वाली कंपनीज है, ऑनलाइन पेमेंट वाली कंपनीज है, सबको केवाईसी ढंग से करना है ताकि काले धन को रोका जा सके। मींस अगर आप अपना अकाउंट बना रहे हो तो आप अपना PAN कार्ड लिंक करो, आपकी आईडी लिंक हो, ताकि ट्रैक हो पाए किससे पैसा कहाँ पे जा रहा है। अगली खबर, Pune बेस्ड fintech startup है जो कि वन कार्ड देती है, उनको 50 लाख का चूना लगाया गया है। और कैसे लगाया गया है? ऑनलाइन अवेलेबल PAN कार्ड और GST की डिटेल्स के साथ में। तो बेसिकली जो बड़े-बड़े celebrities है जैसे सचिन तेंदुलकर, एम एस धोनी, अभिषेक बच्चन वगैरह वगैरह, उनके नाम पे इन्होंने लोन ले लिया और 50 लाख रुपए की चपत लगा दी। तो बेसिकली अगर आप celebrities की बात करके चलो तो उनके PAN card GST online available होते हैं। तो उन्होंने सर्च मारा, 95 celebrities के नाम पे अकाउंट्स बनवाए और पूरा पूरा कांड कर दिया। अगली खबर नंदन Nilekani जी की है। तो उन्होंने बताया कि प्राइवेट क्रिप्टो करेंसीज जो है उससे फिएट करेंसी को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचेगा, कोई डेंजर नहीं है। मुझे भी अब लगने लग गया है। मुझे इनफैक्ट पहले भी ये लगता था कि as a currency point of view से cryptocurrency शायद कभी कुछ नहीं कर पाएगी। अगर हम एसेट पॉइंट ऑफ व्यू से बात करके चले तो ओवर द पीरियड एक्सपेंड करेगी या उसके कुछ यूजेज हो गए तो शायद कुछ बन पाएगा। पर मुझे इतना मोटा लॉस हो गया तो छोड़ो, अब इससे मैंने इसको प्रमोट करना ही छोड़ दिया कि भाई cryptocurrency बिल्कुल बेकार है। अगली खबर, 31 मार्च के बाद से जो भी हॉलमार्क्ड गोल्ड होगा उसके ऊपर 6 डिजिट का कोड होना मैंडेटरी हो जाएगा। अगर बिना 6 डिजिट के कोड के गोल्ड बेचा जाएगा तो उसको इलीगल ट्रीट किया जाएगा। तो यार ये भी बहुत अंदर की बातें हैं। बहुत सारा ऐसा गोल्ड मार्केट में बिकता है जो कि आपको हॉलमार्क लगता है पर एक्चुअली हॉलमार्क नहीं होता है। अब ज़्यादा डीप में बात नहीं कर सकता इस बारे में। अगली खबर रमेश दमानी जी की है। तो उन्होंने बोला कि जो नई एज कंपनी आई है उन्होंने अपनी वैल्यूएशन को बहुत ज़्यादा इन्फ्लेट कर लिया है और वो बहुत ज़्यादा ग्रीडी हो गई है। साथ में उन्होंने इन्वेस्टर्स के बारे में बात करी कि ये सब कुछ इसलिए हो रहा है क्योंकि इन्वेस्टर्स गलत तरीके से सारा का सारा काम कर रहे हैं। इन्वेस्टर्स का पूरा फोकस होता है कि भाई राउंड पे राउंड रेस कराओ, राउंड पे राउंड रेस कराओ, बड़ा नहीं बनाना। तो मेरे Startup Bubble 2.0 वाली जो वीडियो बनाई थी उसके अंदर ये वाला पूरा कंसेप्ट समझाया था कि एक फाउंडर जो एक्चुअली प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बिजनेस करता है, पर वो फंडिंग वाले मायाजाल में फंस के वो सिर्फ एक राउंड से दूसरे राउंड तक ही जाता है, वो आगे कुछ काम नहीं कर पाता। तो वो वीडियो देखना, उसमें डिटेल में ये चीज़ समझा रखी है। अगली खबर Indigo की है। तो Indigo शायद Air India से ज़्यादा प्लेन्स को ऑर्डर कर सकता है। 500 का ऑर्डर किया था भाई Air India ने, Indigo उससे भी आगे निकल सकता है। तो ये बहुत बड़ी चीज़ है अगर देखा जाए तो। अगली खबर Bill Gates की है। तो अभी वो इंडिया आए हुए हैं, घूम फिर रहे हैं। तो उन्होंने जाते वक्त बोला कि भाई मोदी जी मेरी हाईलाइट थे पूरी पूरी विजिट के। उन्होंने मोदी जी से बात करी और बहुत कुछ मतलब इंटरनल बातें की गई होगी। तो कोविड के टाइम पे बहुत तारीफें करी थी उन्होंने इंडिया की, कहा था जिस तरीके से इंडिया लड़ रही है ना वो बहुत ही बढ़िया चीज़ है। अगली खबर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एम्प्लॉय सेनेट्स की है। तो उन्होंने बताया कि इक्यावन परसेंट, फिफ्टी वन परसेंट जो नए आईटी फ्रेशर्स है वो एक साल से ज़्यादा से वेट कर रहे हैं नौकरी के लिए। ये बहुत बुरी चीज़ है अगर देखा जाए तो। और इसका शायद रीज़न कोविड भी था। कोविड के टाइम पे बहुत हायरिंग हो गई, अब फायरिंग का ज़माना चल रहा है तो सबके सब फ्रेशर्स के ऊपर बिलीव नहीं कर रहे हैं। जिस तरीके से स्टार्टअप इकोसिस्टम के अंदर अर्ली स्टेज स्टार्टअप्स आइडिया के ऊपर कोई बिलीव नहीं करता, वैसे ही जब हायरिंग चलती है तो कोई फ्रेशर के ऊपर बिलीव नहीं करता है आज के टाइम पे। पर मुझे लगता है फ्रेशर्स में पोटेंशियल होती है अगर वो सीरियसली काम करना चाहे तो। अगली खबर भाई micro short form videos business की है, तो वो 12 बिलियन तक पहुंच सकता है 2030 तक। और साथ में इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग की जो स्पेंडिंग है वो भी 3.5 बिलियन डॉलर तक पहुंच सकती है। ये बहुत बढ़िया चीज़ है हम जैसे लोगों के लिए, कंटेंट क्रिएटर्स के लिए। और इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग मुझे भी लगता है कि बहुत बड़ा बिजनेस बनेगा आने वाले टाइम में, क्योंकि अभी के टाइम पे इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग कुछ भी नहीं छू रहा है। अगर आप देखते हो टीवी वीवी हर जगह पे ऐड आती है ना, हर शो के अंदर ऐड आती है ना, क्या हमारी हर वीडियो स्पॉन्सर्ड होती है? नहीं। इनफैक्ट मैं कहूँगा इस चैनल के ऊपर शायद हमने अभी तक जितनी वीडियोस डाली है उस पर शायद एक स्पॉन्सर करा है। शायद मैं भी थोड़ा सा वो हूँ कि अगर मुझे ब्रांड ठीक लगता है तभी मैं करता हूँ और अपनी शर्तों पे करता हूँ, वरना मैं नहीं करता। अगली खबर Shopify इंडिया के जो सीईओ है उन्होंने बताया इंडिया की जो ई कॉमर्स मार्केट है वो यूएस से भी आगे निकल जाएगी 2034 तक। उन्होंने बोला है कि बहुत ही ज़्यादा तेजी से पूरा पूरा इकोसिस्टम बढ़ रहा है, 2 लाख से ज़्यादा जॉब्स क्रिएट हुई है एक ही साल के अंदर, पिछले साल की कंपेयर अगर किया जाए तो। मुझे भी लगता है ऑनलाइन बिजनेस बहुत ज़्यादा तेजी से बढ़ेगा, पर प्रॉब्लम पता है क्या है, एक ऑफलाइन दुकान है उसके बाद में सीधा एक बहुत बड़ा ई कॉमर्स स्टोर है। आइदर तुम पूरा फुल फ्लेजेड ई कॉमर्स में घुस जाओ या फिर ऑफलाइन दुकान चला लो छोटे लेवल पे, जहां पे तुम घर के आसपास की बिजनेस को केटर कर रहे हो। इसके बीच का मिडिल ग्राउंड नहीं है। मतलब अगर हम बात करके चले, आप 50, 60, 70 ऑर्डर्स अ डे हैंडल करना चाहते हो, इसके लिए भी आपको बहुत मोटी इन्वेस्टमेंट करनी ही करनी है। अगर हम Shopify की बात करके चले तो एवरेज आपकी वेबसाइट बनाने की जो कॉस्ट है वो मोटा मोटी मान के चलते हैं 10-15 हज़ार रुपये के आसपास की आएगी। उसके बाद आप मंथली एक स्पेसिफिक बड़ा अमाउंट दे रहे हैं 1500-2000 रुपए। जैसे जैसे आप ग्रो करोगे आपको और ज़्यादा देना है, पाँच पाँच छः छः हज़ार रुपये महीने तक के खर्चे पहुंच जाते हैं। Although business point of view से बहुत छोटी चीज़ है, पर एक छोटे व्यापारी के लिए ये कॉस्ट उनको बहुत ज़्यादा चुभती है। तो मुझे लगता है मिडिल ग्राउंड नहीं है इसके बीच का। तो अगर आप अपना बिजनेस ऑनलाइन ले जाना चाहते हो तो क्या चीज़ है जो आपको रोकती है वेबसाइट बनाने से, क्या रीज़न है? देखिए, एक सबसे बड़ी कॉमन तो जो मुझे प्रॉब्लम लगती है वो है GST नंबर, क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास GST नंबर ही नहीं है और अगर आपको ऑनलाइन पेमेंट रिसीव करनी है तो आपको GST नंबर लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे भी कोई मिडिल ग्राउंड तो है नहीं।
मैं अपने प्रोडक्ट का प्रमोशन कर रहा हूँ, जल्दी आएगा फिर बताऊंगा, पर आप नीचे कमेंट में जरूर बताना प्रॉब्लम क्या-क्या आ रही है। अगली खबर, जो World Bank है उन्होंने वन बिलियन डॉलर प्लेज किए हैं इंडिया को जो पब्लिक हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको सपोर्ट करने के लिए। ये बहुत ही अच्छी चीज है। अगली खबर नितिन गडकरी जी की है, तो उन्होंने बोला आंध्रा के जितने भी पोर्ट्स है उन सबको फोर लेन हाईवे से कनेक्ट किया जाएगा। बीस हजार करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट कहा जा रहा है। वाइजैग का जो पोर्ट है उसको तो सिक्स लेन हाईवे मिला है, सिक्सटी थ्री हंड्रेड करोड़ का अप्रूवल आ चुका है, फिफ्टी फाइव किलोमीटर लंबा प्रोजेक्ट बन रहा है। और आंध्रा के अंदर सत्तर प्रोजेक्ट thirty three thousand five hundred forty crore के प्रोग्रेस के अंदर भी है, नितिन गडकरी जी ने बताया। तो अभी ग्लोबल इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस दो हज़ार तेईस चल रही थी आंध्र प्रदेश के अंदर, वहां पे ये सारी की सारी बातें निकल के आई है। अगली खबर भाई चाइना की है। चाइना पाकिस्तान को बचा सकता है, उनके फाइनेंशियल मिनिस्टर ने बताया है वन पॉइंट थ्री बिलियन डॉलर की एडिशनल हेल्प मिलेगी उनको। अगली खबर कार्गो वॉल्यूम्स की है, तो मेजर पोर्ट्स के अंदर बारह परसेंट इंक्रीज आया है कार्गो वॉल्यूम का फरवरी के महीने के अंदर, मतलब अडानी जी के पास पैसा ज्यादा आया होगा। अगली खबर नंदन Nilekani जी की है, उन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बोली। उन्होंने बोला कि जो बोरोइंग है ना, जो आप उधार लेते हो, वो बहुत ही ज्यादा सिंपल हो जाएगा जिस तरीके से आप लोगों को पैसा देते हो। मतलब जैसे आप यूपीआई से पैसा ले लेते हो, उसी तरीके से आप कहीं से भी पैसा एज अ लोन ले पाओगे। बहुत सारी ऐप्स आ गई है आज के टाइम पे, तो ये अच्छी चीज़ है और मुझे लगता है फ्यूचर जा सकता है। रीजन क्योंकि डेटा का ही सारा का सारा गेम है, और डेटा एज एन कि आप एक बिजनेस कर रहे हो, आप कितनी ट्रांजेक्शन अ मंथ करते हो, उसी से एक कोई भी कंपनी एक आइडिया लगा सकती है कि आपकी ट्रांजेक्शन वॉल्यूम कितनी है और प्रॉफिट कितना बनता होगा। तो अगर मैं इसको इतना दे दूं तो इतना पैसा तो चुका ही देगा। अगली खबर इंडिया के फॉरेन एक्सचेंज की है, तो भाई थ्री मंथ लो के ऊपर पहुंच गए हैं, घट रहे हैं पिछले कुछ टाइम से। अगली खबर आईसीआरए की है, तो उन्होंने डाउनग्रेड कर दिए है अडानी टोटल गैस और अडानी पोर्ट की जो आउटलुक है उसको, मतलब नेगेटिव कर दिया है। उनको लगता है कि अभी सिचुएशन अच्छी नहीं है, अडानी ग्रुप, अ, फाइनेंशियली फ्लेक्सिबल नहीं है और बहुत ज़्यादा रिस्क बढ़ गए हैं जब से हाइडनबर्ग वाली रिपोर्ट निकल के आई है। अगली खबर जो क्वालकॉम के सीईओ है उन्होंने बताया एप्पल खुद का फाइव जी मॉडम निकाल सकता है दो हज़ार चौबीस के अंदर। मतलब हम कह सकते हैं कि एप्पल सिलिकॉन का जो नेक्स्ट टू नेक्स्ट वर्जन आएगा उसके अंदर, क्योंकि इस साल वो अपनी एक नई चिप निकालेगा, मोस्ट प्रोबेबली एम थ्री निकलेगा, अगले साल जो एम फोर निकलेगा उसके अंदर होगा। देखते हैं, मतलब आईफोन फोर्टीन फिफ्टीन के अंदर ये वाला सीन होगा। अगली खबर Foxconn की है, तो भाई Foxconn ने एक बहुत बड़ी चीज बोली है। अभी उन्होंने कहा है कि वो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं कर्नाटका तेलंगाना के अंदर, पर उन्होंने एक और बात बोली है कि वो लीगली बाइंडिंग एग्रीमेंट को साइन नहीं कर रहे हैं। मतलब अगर वो करते हैं तो कर देंगे, नहीं करेंगे तो नहीं करेंगे। अभी के टाइम पर उन्होंने बोल दिया है, ठीक है भाई समिट चल रहा है, तारीफ करनी है, इलेक्शन को फायदा होना चाहिए, पर अभी बोल दिया उन्होंने, बाद में उनको लगेगा तो वो करेंगे वरना नहीं करेंगे, मुद्दा ये है। अगली खबर जीएमआर की है, तो वो पांच हजार करोड़ रुपए इन्वेस्ट करेगा आंध्र प्रदेश के अंदर।
उनके एयरपोर्ट के लिए। अगली खबर अंबानी जी की है, तो रिलायंस अपना 10 गीगावाट सोलर एनर्जी का प्रोजेक्ट शुरू करेगा आंध्रा के अंदर। और ये सब कुछ आंध्रा के अंदर इसलिए आ रहा है जो इन, अभी इनका समिट हुआ है ना, इसकी वजह से सब कुछ आ रहा है। अगर मैं Jindal Steel की बात करके चलूं तो उन्होंने भी बोला है कि वो दस हजार करोड़ रुपया फैक्ट्री के अंदर लगाने वाला है, जहां से दस हजार से ज्यादा जॉब्स क्रिएट होगी। अब चलो आंध्रा से बाहर निकलते हैं और गवर्नमेंट की एक बहुत बड़े इनिशिएटिव की बात करके चलते हैं। सुखोई और एम्ब्रर इंडिया के अंदर बनेगा, ठीक है, रिपोर्ट्स की अगर हम मान के चले, ये बहुत बड़ी बात है। 51% इक्विटी गवर्नमेंट अपने पास में रखेगा और गुजरात के अंदर इसको बिल्ड किया जा सकता है। बहुत बड़ी चीज है। इंडिया के अंदर एक नेक्स्ट लेवल प्लेन टेक्नोलॉजी बनेगी, मतलब फ्यूचर के अंदर हम भी अपने नेक्स्ट लेवल प्लेन्स बना पाएंगे। अगली खबर मोदी जी की है, तो उन्होंने बोला जो Budget 2023 आया है उसकी वजह से इंफ्रास्ट्रक्चर में जो सेक्टर है उसमें डेवलपमेंट दिखाई देगी। बजट था इंफ्रा के ऊपर, आप कह सकते हैं। अगली खबर Elon Musk की है, तो Elon Musk पहले क्रिप्टो क्रिप्टो करते थे, अब ए आई ए आई कर रहे हैं। अब उनका पूरा फोकस स्विच हो रहा है ए आई की तरफ। अ, मुझे भी ऐसा लगता है कि ए आई इज एक्चुअली फ्यूचर, अगर आप इसको छोड़ दोगे तो आप पीछे रह सकते हो। अगली खबर Twitter की डेटा की है, तो भाई Twitter की जो सेल्स है और जो एडजस्टेड प्रॉफिटेबिलिटी है वो भी घटती हुई दिखाई दी दिसंबर के महीने के अंदर, चालीस परसेंट घटा है। ये बहुत बड़ी बात है। जो 71% डिक्रीज इनके 71% डिक्रीज आया है इनका एडवर्टाइजिंग एक्सपेंडिचर के अंदर, 71% डिक्रीज आया है एडवर्टाइजिंग एक्सपेंडिचर के अंदर भी। अगली खबर SoftBank के जो सीईओ है वो इंडिया विजिट कर रहे हैं और अपने बहुत सारे पोर्टफोलियो इन्वेस्टर से मिलेंगे। और मजे की बात यह है 7 मार्च को आ रहा है, 7 मार्च को ही Oyo के जो सीईओ है उनकी शादी है। पर ये कहानी समझ में नहीं आई, होली के आसपास शादी नहीं करते यार, होली की बात करते हैं, होली से पहले नहीं करते। मेरे भाई की शादी हो रही है ना, इसलिए मैं बता रहा हूँ कि ऐसा होता है। अगली खबर Narayana Murthy जी की है, तो उन्होंने बताया कि बहुत सारे वीसीज रिस्पॉन्सिबल है स्टार्टअप की ग्रोथ किसी भी कॉस्ट पे जो करनी है ना उसके चक्कर में, और ये कल्चर खराब हो रहा है। अगेन मैं वही वीडियो रिकमेंड करूंगा, Startup Bubble 2.0, देखना मजा आएगा। Startup Bubble 1.0 जो बनाई थी ना मैंने, वो कितने साल पहले बनाई थी, और वो चीज अगर आप देखोगे आज हो रही है। 2 में मैंने जो बोला है वो अभी आपको आने वाले 1 से 1.5 साल में दिखाई देगा, और जो मैंने 3 में बोला है ना वो तो शायद आपको कभी रियलिटी में पता भी ना लगे। हो सकता है कि 6-8 महीने में कुछ कुछ कंपनीज के डेटा निकल के आए, पर हो सकता है कभी भी आपको पता ना लगे। तो देखा करो ये जो कोर वीडियोस निकालता हूँ इंटेलेक्चुअल इंडीज के ऊपर। और एक और प्रमोशन कर रहा हूँ भाई, हमारा एक और चैनल है आज साहिल खन्ना करके, किसी को शायद नहीं पता होगा, जहाँ पे आप डायरेक्टली मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं मेरे पॉइंट ऑफ व्यू के रिगार्डिंग। डेली उसमें एक वीडियो आती है और बहुत ही क्विक वीडियो होती है, 1 से 1.5 मिनट की। अगर आप चाहो तो वहां पे भी हमको सब्सक्राइब कर सकते हो, फॉलो कर सकते हो, और बहुत, अ, मजेदार वीडियोस होती है। कई बार मैं फन फन में कुछ भी बोल देता हूँ वहां पे। और इसी के साथ आज की ये Business News खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मजा आओगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, करना बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज, गुड मॉर्निंग, आफ्टरनून, जब भी आप वीडियो देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।